वेले लिए अगर आग लगती है तो उसका हम इमर्जनसी मेनजमेंट कैसे करेंगे अब आद कालेंगे इस यती में लोगों को कैसे बहार निकालेंगे और कैसे पब्लीक की सेप्टी करेंगे तो इस वीडियो में हम इस टॉपिक के बारें बात करेंगे उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल ऐकन दबाईए फ्रेंट चलिए स्चार्ट करता है फ्रेंट सबसे पहले हैर बात करेंगे फायर इमर्जनसी मेनेजमेंट की तो आपके पास skill होनी चाहिए आपके पास knowledge होना चाहिए कि आप आग लगने के cases में कैसे लोगों को बाहर निकालेंगे किसी work place पे किसी building में अगर आप काम कर रहे हैं और वहाँ पे लोग फंच चुके हैं आग के case में तब कैसे उन लोगों को बाहर निकालेंगे इसके बारे में आपके पास proper knowledge होना चाहिए जानकारी होनी चाहिए तो इसके कुछ points है जैसे कि जिस भी building पे आप काम कर रहे हो या जिस भी work place पे आप काम कर रहे हो वहाँ का emergency escape route आपको पता होना चाहिए कि अगर आग लगती है तो कैसे हम लोगों को हम लोगों को जो काम कर रहे हैं building के अंदर या जो residence है वो रहे हैं building के अंदर उनको हम बहार निकालेंगे कौंसा emergency escape route हम वहाँ पे use करेंगे उसके बाद हमें यह देखना है कि वहाँ पे कोई बच्चे है कोई बोड़े हैं क्योंकि बच्चे बोड़े होते हैं वह उतने एबल नहीं होते उतनी फास्ट दूरी तैय करने में उतना जल्दी building से या work place से बहार निकलने की cases में तो वहाँ पे हमें यह भी देखना है कि कोई अगर बच्चे हैं या बोड़े हैं या disabled person है उनकी दर्फ हमारा ज्यादा ध्यान जाना चाहिए कि हम उनको आसानी से बाहर निकालें अगर वो सोये हुए हैं रात का case है और वहाँ पे अगर आग लगी है तो हम emergency management यह कर सकते है हैं कि वहाँ पे एक बेट शेकर डिवाई से हम वो लेगा सकते हैं ताके जो disabled person है या जो person सो रहा है वो उट सकके आग लगने यह cases में स्मोक अलारग system का हम यूज कर सकते हैं जो हमारे स्मोक अलारग system होते हैं कि जैसे ही आग लगती है और वहाँ से थुआ राइज होता है उस स्मोक को वो detect करें और सीधा signal जो है फायलाम पैनल को भेज दें इस सब चीतों के साथ हम गया कर सकते हैं fire safety management कर सकते हैं उसके साथ ह हम वहाँ पे training भी provide कर सकते हैं जो हमारे building में residence रह रह रहे हैं जाकर जो हमारा work place है वहाँ पे अगर लोग रह रहे हैं तो उनको हम training provide करेंगे कि आपके पास emergency escape route क्या होना चाहिए आपके cases में आपके पास emergency exit door कि दह है उसकी location हार employee को पता होनी चाहिए आप इस सब के बारे म होगे और अपने लोगों की safety जो है वो कर सकते हो तो friends यह ती जानकारी हमारी fire safety emergency management के बारे में आशक अपने आपको वीडियो पसंद आएगा thank you